नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। Welcome to my new vlog. सुबह का समय है और बस आज देखिए मेरी बुआ जी जो आई हुई थी, ये बड़े वाली, बड़े नहीं बीच की है ये, तो आज ये जा रही है। वो मेरी बहन भी वो खड़ी, देखो आज इनकी विदाई हो रही सुबह ही सुबह दोनों की। <laughs> और
फिर बाहर जाना तो है ही होगो।
हाँ, वैसे तो जाते कल ये भाई के साथ ही, भाई तो कल निकल गया था, लेकिन बस वो ये गांव में चले गए थे तो इसलिए लेट हो गए, फिर आज जा रहे हैं। और बस अब जा रहे हैं, नाश्ता चाय वगैरह सब कर लिया है सबने, तो इनको जाते हैं हम छोड़ने के लिए। और यहाँ देखे मेरे फुप्पा जी है छोटे वाले, ये भी कल आए थे। और बुआ जी भी आई हुई मेरी, बुआ जी अभी उधर है, बुआ जी उधर है और वे आने वाली, जब आएंगी मैं मिलवाऊंगी आपको। और ये है देखिए हमारी कुहू रानी, आज ये भी जा रही, मेरे पास ही रह ले तू। हेलो कर, हेलो कैसे करेगी? हेलो, कृष्णा के पास चलेंगे हम, जाना मैं नहीं ले जा रही, देख लूं सोचा कभी गोद में उठा ली, दिक्कत भाग ले लेके। तो जिनके जाने की आज तैयारी है जाएंगे, और कोई नहीं धीरे धीरे चलो, बाद में पहला आई और बाद में मैं ही जाऊंगी <laughs> सबको भेज के।
यहाँ पे आ गए हो कोई आएगा तभी तो
एक दो दिन बाद बस मेरी भी है फिर, क्यों सबको भेज के जब ही जाऊंगी, कभी कोई फिर मेरे बिना रह ले यहाँ से।
आज आठ दिन हो गए तो आई ना को, आज आठ दिन हो गए आज।
हाँ, आज मैं ही आई थी सबसे पहले, और एक दो दिन बाद तो है मेरा भी जाने का, देखती हूँ प्रोग्राम, अभी सेटिंग तो हुई नहीं, जाना तो है ही। और चलो जी छोड़ के आते हैं, नानी जाने की नहीं, फिर ही जाएंगी। देखिए जी मेरी छोटे वाली बुआ जी भी आ गई है, बड़े वाली जाने लग रही थी लेकिन उनकी वजह से रुकी है, क्योंकि उधर चाची जी के पास थी ना ये, तो इनको मिलकर जब जाएंगी। वही है, देखो कभी कभी मिलते हैं बहने बहने। और बस अब जा रही है, छोटे वाली भी जाएंगी अभी गांव में जाएंगी और फिर गांव में से उधर ही जाएंगी, और बड़े ये तो जा ही रही है अब। और देखिए मेरी दोनों बुआ जी, और जो बीच वाली है मैं आपने देखी होंगी, मैं तो कई बार देख लिया आपने वीडियो में पहले भी, अभी दो दिन पहले जो मैंने वीडियो डाली थी इसमें आई थी। तो मेरी चार बुआ जी है, और जो सबसे बड़े वाली है मैं तो आई नहीं, तीन बुआ जी आई हैं। और बहुत अच्छा लगा हमें इनके साथ, तीन चार दिन हमारे कैसे बीत गए,
और भी आ जाएगी दो चार दिन में।
तीन चार दिन हमारे कैसे निकल के पता भी नहीं चला। और आज ये सब जा रहे हैं, हम अकेले रह जाएंगे, मन भी नहीं लगने का है। तो यहाँ बुआ जी जा रही हैं बड़े वाली, और ये और जो छोटे वाली में गांव में जाएंगी, तो बस इनको जा रहे हैं छोड़ने के लिए नीचे। और आज तो घर भी खाली खाली सा हो जाएगा, बिल्कुल भी मन नहीं लगता लगेगा। जब कोई आता है ना तो जब तो पता नहीं चलता, और जब जाते हैं जब पता चलता है कि घर जब बिल्कुल खाली हो जाता है। तो यहाँ बस जा रहे हैं छोड़ने के लिए, और ये अभी बस से ही जाएंगे और आगे भाई आ जाएगा गाड़ी लेके शामली, और बस वो ले लेगा इनको।
तो जी बुआ जी अब चली गई है, उनको छोड़ आए हम। और जो छोटे वाली बुआ जी आई थी वो भी चली गई, मैं गांव में गई हैं। और बस अब हम लगते हैं अपने काम पर। <laughs> चार पाँच दिन हो गए हमारी भागम भाग हो रही, इधर से इधर, इधर से इधर, और काम भी बहुत ज़्यादा हो रहा क्योंकि मेहमान आते हैं जाते हैं तो काम होता ही नहीं घर का, और ज़्यादा फैल ही जाता है। ये है होता तो है, चल सारा कुछ कोई बात नहीं, आराम से अब कर लेंगे। अब चले गए हैं बुआ जी और भी, और बस अब तो हम ही हैं यहाँ पे, मम्मी, मैं, पापा जी और दोनों बच्चे ईशू और मैं। तो बस अब आराम से हम अपना काम करेंगे। तो मैं फटाफट से पहले लगाऊंगी मशीन। मशीन के कपड़े धोने कई दिन, दो दिन के हो रहे, वैसे तो रोज के धो लेती थी लेकिन दो दिन से नहीं धोए गए इस वजह से। तो अब मैं मशीन लगाऊंगी और फिर जो काम है हमारा, देख आपको दिखा दूं अपने किचन की हालत भी, वो देखिए बर्तन वगैरह ऐसा हो रहा जैसा संतोषी माता <laughs> पिक्चर में होता है, सेम ऐसे ही। देखिए कितना फैला पड़ा। बस अब फटाफट से मैं इसको समेट दूंगी। मम्मी किचन का करेगी, अभी गई हुई है नीचे नीचे गाय का करने के लिए, और बस ऊपर आ जाएगी, फिर मैं किचन संभालेंगी और मैं झाड़ू पोछा करूंगी, कपड़े वगैरह करूंगी। तो काम बहुत है, साफ सफाई सारे अभी ऐसा ही पड़ा सारा काम, क्योंकि सुबह ही जाने की थी ना, बुआ जी को जाना था, तो इसलिए बस अपना नाश्ते वगैरह में ही लग गए थे। तो बच्चे नहा लेंगे अब, चलो नहा लो दोनों बब्बो हैं, ठीक है। तो फटाफट बस लग जाते हैं अपने काम पर।
तो मैं लग गई हूँ, बस सबसे पहले मैं करूँगी साफ़ सफाई। मशीन मैंने लगा दी थी, तो जब तक कपड़े धुलेंगे तब तक साफ़ सफाई का काम कर लूँगी। और मम्मी लग गई है किचन में, क्योंकि बर्तन वगैरह भी काफ़ी सारे होते, सुबह ही सबने नाश्ता किया था, तो मम्मी अपना किचन का काम कर रही है। इसी तरीके से दोनों माँ बेटी मिल के कर लेते हैं। और देखो अगर मैं उनके ऊपर ही छोड़ दूँगी कि मम्मी कर लेगी तो ये मेरी गलत बात है और मुझे करना भी नहीं चाहिए ऐसा, क्योंकि उनको ही जब जैसा भाभी होती है फिर तो वो किचन का कर लेती है आराम से, लेकिन अब भाभी नहीं तो अब या तो मम्मी करेगी या मैं। और मैं किचन का तो खैर आराम से कर लेती है काम, और साफ़ सफाई का तो मम्मी से बिल्कुल भी नहीं होता, क्योंकि उनको गर्दे की बहुत दिक्कत है, सांस की, तो इस वजह से। और फिर मैं कहा चलो दोनों मिल के कर लेंगे। मम्मी कहने लगी तू कपड़े धो ले, कपड़े भी कई दिन के हो रहे थे, बरसात का मौसम भी हो रहा था उस वजह से भी, और फिर कल मतलब मेहमान आ रहे थे जा रहे थे तो उस वजह से धुले नहीं थे। तो मैं कहा कोई बात नहीं, मशीन मैंने लगा दी, तो फटाफट से बस कर दिया है कपड़ों का भी काम, साफ़ सफाई का। और जब तक लगते नहीं लगते नहीं, और जब लग जाते हैं तो काम को तो फिर आगे आगे ही कर देते हैं, मतलब काम एकदम से हो जाता है। और जब तक पड़ा रहता है ना तो यूँ लगता है कि कहाँ से शुरू करें काम, और जब हम करना स्टार्ट कर देते हैं और तो बस फिर फिनिश होता ही दिखता है, इधर से भी इधर से भी। तो माँ माँ बेटी पूरे ज़ोरों शोरों से लगी हुई है। बुआ जी को तो भेज दिया था और बस फिर लग गए थे अपना काम में, और बस फटाफट से मैं निपटा दूंगी कपड़ों का काम, निचोड़ दिए, अब ड्रायर करके फिर फैला दूंगी।
तो जी काम हो गया है सारा। और ये देखिए मैंने कपड़े वगैरह धो दिए, साफ सफाई कर दी, सारा काम हो गया, नहा धो ली। और बस अब करूँगी थोड़ी देर रेस्ट। टाइम हो गया साढ़े ग्यारह, सुबह छः बजे से लग रहे हैं हम दोनों, बल्कि मम्मी तो सुबह जल्दी उठ जाती है। और <laughs> अब तक हमारा जाके काम हुआ क्योंकि काफ़ी सारे कपड़े हो रहे थे। और अभी मैंने कुछ फैलाए, कुछ रखे हैं खाट पे, वे देखिए, क्योंकि अभी यहाँ जगह नहीं, जब ये सूख जाएंगे तब फैला दूंगी। बस मैं कह भी रही थी कि मैं ऊपर फैला आऊँगी, मम्मी कहने लगी नहीं यहीं सूख जाएंगे, क्यों जावे, क्योंकि यहाँ तो धूप ही बहुत ज़्यादा आ जाती है। और बस साफ सफाई का काम भी हो गया सारा। और यहाँ मम्मी ने देखे किचन में खाना खुना बना दिया है। क्या बनाया देखूँ, ओ आज अरबी की सब्जी बनाई है, देखिए बिल्कुल सूखी, और देखने से तो अच्छी लग रही। अब बस मैं खाऊंगी खाना। बच्चों ने खा लिया, मम्मी ने साथ साथ दे दिया था बना के, और पापा जी अभी गए हुए हैं खेत में, पापा जी आएंगे तब खा लेंगे और मैं भी खा लूंगी, भूख लग गई। सुबह ही तो नाश्ता तो कर लिया था, जैसे जल्दी कर लेते हैं ना तो फिर दोपहर का खाना भी जल्दी भूख लग जाती है, दोपहर का भी जल्दी खा लेते हैं। तो बस देखिए मम्मी ने किचन बिल्कुल क्लीन कर दी, साफ़ सुथरी कर दी है, और मैंने सारा कर दिया घर। तो अब बस थोड़ी देर रेस्ट करूँगी, अब करूँगी थोड़ी देर में फिर रेस्ट करके कपड़ों की प्रेस, क्योंकि कपड़े भी कई दिन के हो रहे, कई दिन से हुई नहीं मेरे से। वही है थोड़ा सा जो शेड्यूल था हमारा बिजी था इस वजह से। और दिखा देती हूँ बच्चे क्या कर रहे हैं, काफ़ी देर से मैं उनसे मिली भी नहीं। तो यहाँ ये बैठी हैं तीनों, गुड्डू, ईशू और मम्मी। मम्मी भी अभी खाना बना के आई, बन गया ना खाना, तो हो गया सारा काम। और यहाँ ईशू का और मम्मी का चल रहा टीवी, ईशू और मम्मी देख रहे हैं टीवी। और गुड्डू की, गुड्डू क्लास चल रही है, हाँ गुड्डू की चल रही है ट्यूशन क्लास, तो वो अपनी क्लास कर रही है। तो यहाँ सब बिजी हैं। और ईशू कंघी नहीं करी आपने आज, क्यों? ला कंघी लेके आ, मैं करूंगी। बस ऐसे ही फिर हो जाएगी ना तो लेगी, कंघी नहीं करना। और ईशू के तो मजे आ रहे खाने में, बोतल खाली कर दी पूरी। इसका मामा आया था ना कल, कल ही से इतनी सारी चीज दिलवा के गया, बहुत सारी है। और बस ईशू के तो मजे आ रहे। खाना तो खाया नहीं आज, खाया सुबह खाया था, और वो सारा पैकेट खत्म कर दिए।
सुबह से वही खा सारा नहीं।
और कितना रखा?
दीदी का मेरे तो दो मतलब मेरा चिप्स भी खत्म हो गया और टकाटक भी खत्म हो गया, दीदी का चिप्स खत्म हो गया, वो नहीं हुआ था।
और टोपी भी तो ठीक है तो
अच्छा, और इनको ना कल वहाँ बर्थडे पार्टी में गए थे, वहां से वो पैकेट मिले थे, उनमें काफी सारे वे थे क्या स्नैक्स वगैरह बहुत सारे, और मजे आ गए ईशू के।
बहुत
तो ईशू आज सुबह से उन वही मंड रही है ना, और कोल्ड ड्रिंक में भी रखी थी इसमें इतनी सारी, भाभी पी ली है, सारी पी ली।
यहाँ तक थी।
खाना तो खाना नहीं बस आज तुझे खाना, मजे आ रहे।
कल उन पता बुआ जी की जरूर ना पाऊँ ली थी।
हाँ।
और अब है देखिए शाम का टाइम, शाम को मैं करने लगी हूँ प्रेस। प्रेस भी मेरी कई दिन की कपड़े हो रहे थे ना, मैं बता रही थी आपको, मैं कई दिन से हुई नहीं थी, तो मैं आज आज के अभी तो ये आज आज के जो सूख गए थे, मैं कहा चलो पहले यही कर देती हूँ क्योंकि मैं तो अंदर ही रखे हैं, बाद में उनको उठा लूँगी। तो फटाफट से बस प्रेस की प्रेस भी कर दूँगी। और मैंने जैसा कि पहले भी आपको बताया था कि हमें ना हमेशा से ही बचपन से ही प्रेस के कपड़े पहनने की आदत है। आपने देखा होगा जैसा पिंजौर में भी मैं कभी भी बिना प्रेस के कपड़े नहीं पहनती, मतलब साथ साथ ही प्रेस करके रखती हूँ। और वो आदत हमारी यहीं से ही बनी हुई, मायके से ही। और जो हम अपने मायके से सीखते हैं वो ही आगे जाके मतलब हमेशा हमारे साथ ही चलते हैं काम। बहुत कम काम ऐसे होते हैं जो हम बदलते हैं, लेकिन ले, मतलब जो हमारे बचपन के काम होते हैं शुरू में हमने अपने मायके में सीखा है, वो हमेशा हमारे साथ ही चलते हैं। तो आप देख सकते हैं जैसे वहाँ भी मैं बिना प्रेस के कपड़े नहीं रखती और यहाँ भी मेरे मायके में भी ऐसा ही होता है। कपड़े जो बिना प्रेस के वो तो तय करके रख देते हैं, बाकी जो प्रेस वाले वो ऐसे ही रखे रहते हैं जब तक कि प्रेस नहीं होती। और ये डेली का हमारा रूटीन ही रहता है कि डेली के डेली कर लेते हैं। बाकी जब जैसा काम ज़्यादा होता है या कोई बिजी होता है शेड्यूल हमारा तो तब रह जाते हैं।
तो प्रेस काफ़ी सारे कपड़ों पे हो गई है, जो आज के थे वे तो हो गए, लेकिन पहले रह रहे हैं। अब मैं बनाऊंगी मैंगो जूस, और नीचे भी देना है पापा जी को, तो पहले मम्मी कह रही कि जूस बना दे, बाद में कर लेना प्रेस। वैसे तो मम्मी बना देती है, मम्मी ने आम उम काट के तैयार कर दिया, तो मिक्सी में मैं बना दूंगी। मैं कहा चल मैं फटाफट से बना देती हूँ और बस फिर सबको दे दूँगी, फिर बाद में जो कपड़े रह रहे वो मैं प्रेस कर लूँगी।
तो ये देखिए जूस मैं बनाने लगी हूँ। मम्मी ने आम छील दिए थे, काट दिए थे, तो मैंने सोचा चलो लाओ मैं बना देती हूँ। और यहाँ फटाफट से बस काट दूँगी। और नीचे भी भेजना है, बैठे थे नीचे ताऊ जी और भी आए हुए हैं और पापा जी भी, अंकल जी भी मतलब हैं, तो मैंने सोचा थोड़ा सा ज़्यादा सा, मम्मी ने ज़्यादा ही आम काट दिए थे, मैं कहा चलो नीचे भी भेज दूँगी सबके लिए। शाम को चाय तो जाती है, मैं कहा चलो आज जूस ही भेज दूँगी मैंगो का सबके लिए बना के। तो यहाँ फटाफट से मैंने इसमें मैंगो में चीनी डाल दी, बर्फ़ डाल दिया और बस इनको पीसने के बाद फिर इसमें डाल दिया है दूध। तो ये दो जग मैंने बना के तैयार कर लिया है सबके लिए। तो आ जाओ आप भी फटाफट से, जूस बन के तैयार हो गया।
तो जो ये मैंगो शेक हमारा बनके तैयार हो गया। हम तो वैसे मैंगो जूस ही कहते हैं, शेक भी बोल देते हैं। और ये घर के ही आम हैं हमारे। और आपको बता दूं हमारे यहाँ बाग है। मैं सोच तो रही थी कि जाऊंगी बाग में आपको दिखाऊंगी, लेकिन भाई भी नहीं आए यहाँ, तो जाने की थोड़ी सी दिक्कत रहती है किसके साथ जाऊँ। अगर मेरा भाई आया कोई सा भी तो उसके साथ जाके मैं आपको अपने बाग ज़रूर दिखाऊंगी। तो ये घर के आम आ चुके हैं और बस अब तो आम भी चल रहे हैं और शेक भी चल रहा, दोनों काम चल रहे हैं। और देखिए मैंने फिर ऊपर से थोड़ी सी गार्निशिंग कर दी ग्लास में डाल के बादाम से। ये मम्मी ने काट के रखे हुए थे, रखती है मम्मी जैसे खीर वगैरह बनाती है या फिर जूस वगैरह उसमें डालती है। तो मैंने गार्निशिंग कर दी और गार्निश करके तो और भी ज़्यादा स्वाद अच्छा बढ़ जाता है। तो जी आ जाइए आप भी फटाफट से, आप भी पी के बताना कैसा लगा, ये घर के आम का जूस है।
यहाँ कपड़े देखिए प्रेस हो चुके हैं और जो बिना प्रेस के वो भी मैंने तय कर दिए और काफ़ी सारे कपड़े हो रहे थे। तो और बज गए टाइम साढ़े पाँच, पूरे दो घंटे लग गए मुझे इन कपड़ों कपड़ों में। और यहाँ दिखा दूँ आपको मम्मी क्या कर रही है। और यहाँ देखिए मम्मी निकाल रही है मावा आज हमारे लिए। पहले निकला नहीं, एक तो टाइम नहीं लगा, पहली बात तो गाय बीमार हो रही थी, तो अब गाय ठीक हो चुकी है, तो थोड़ा थोड़ा मतलब दूध अभी इतना बिल्कुल ठीक तो है नहीं, जा इतना तो देती नहीं जितना पहले दे रही थी, लेकिन फिर भी पहले से बहुत ठीक है। तो मम्मी कहने लगी लाओ तुम्हारे लिए कुछ बना दूंगी, मावा निकाल दूँ। तो यहाँ मम्मी ने कढ़ाई रख ली और निकालना शुरू कर दिया मावा। आज तो मावा निकाल लेंगे या मिठाई भी बनावेंगे, कल को बना लेंगे, फिर लेट हो जाएंगे क्योंकि गर्मी में ज़्यादा देर चूल्हे पे फिर बैठा नहीं जाता। तो आज मावा निकाल देगी मम्मी, फिर जब कल देख लेंगे क्या बनाना, अभी डिसाइड नहीं करा।
और मम्मी मावा निकाल रही थी, मैंने प्रेस वगैरह कर ली थी। तो फिर मम्मी चली गई थी नीचे दूध निकालने के लिए। तो मैंने सोचा चलो जब तक मम्मी नीचे जा रही है तो मैं फेर दूंगी इसे कढ़ाई को, क्योंकि टाइम फिर ज़्यादा लग जाता है दूध मावा निकालने में और दूध को लेट हो जाते हैं। फिर मेरा भी काम हो गया था, मैंने मम्मी को बोल दिया कि आप दूध निकाल लो जाके नीचे और मैं अपना मैं फेर दूंगी इसे। और यहाँ देखिए मेरा जितने मेरे हाथ चल रहे हैं उससे ज़्यादा मेरा मुंह चल रहा, क्योंकि यहाँ पे आए हुए हैं मेरी चाची और मेरा भाई दोनों बैठे हैं। तो मैं उनके साथ बात भी कर रही हूँ और अपना काम भी, मेरे दोनों काम कंटिन्यू चल रहे हैं, हाथ भी मेरा पूरा चल रहा और मुंह भी पूरा चल रहा। तो यहाँ फटाफट से बस निकाल दूँगी, मतलब मावा निकल जाएगा। देखिए निकल गया। और मैंने बहुत ज़्यादा इसको भुनना नहीं, वो इसलिए क्योंकि हमें इसके बनानी है मिठाई। अगर मुझे पेड़े बनाने होते तो थोड़ा ज़्यादा मैं इसको भून देती, वरना तो मतलब मिठाई का तो थोड़ा पतला सा रहता है। तो मावा बन के हो गया हमारा तैयार।
ये मावा देखिए निकल गया और कल मिठाई बनाएंगे इसकी। और बस अब टाइम हो गया, बहुत दिन छिप गया। अब मैं बनाऊंगी खाना और वीडियो का एंड करूंगी मैं यहीं पर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो फिर मिलते हैं एक और नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।